वोल्ड वार्टो के बाद इस दुनिया के हलात काफी खराब हो चुके हैं सिंग दिखा जाता है फिल पेन का जहां एक सोलजर दूसरे मेरे हुए सोलजर को खा रहा है लेक्स सीन में हमें फिल पेन की ही एक फैमिली से मिलवाया जाता है जिसमें एक छोटी लगी डाला इस पानी आदमी आता है जिसका मानना है कि टाला के डाड ने चरपानी आर्मी का गोल्ड चुराया है जो इल्जाम टाला के डाड मारने से इंकार कर देते हैं तो उसे में ये आदमी इन्हें धंकी देकर शाता है कि तुम्हारे बास सिर्फ दो दिन का वक्त है अगर तुम ने गोल्ड वापिस ना किया या उसके बारे में ना बताया तो मैं तुम्हारा बहुत पुरा हशर करूँगा वो आपनी तो धंकी देकर जा चुका था पर टाला के डाट उसी को मारने की प्लानिंग में लग गए थे क्योंकि वो अपनी फैमिली को बचाना चाते थे इस आपनी क मारने की अपने डाट की प्लानिंग ताला भी सुन लेती है जिसको रिलेक्स करने के लिए उसके डाट कहते हैं परिशान मत होना मैं जेंगल के रास्ते से जा रहा हूं किसी को मेरा पता नहीं चेलेगा और मैं जल्दी ही वापिस आ जाओंगा और इस सब के बाद काफी दि गुजर जाती है ताला के डाट अभी तक वापिस लोड कर नहीं आय थी ताला की मौव की पितबियत अचानक बहुत जाता भी कर जाती है उनकी में उन्हें उठाकर उनके रूम में बेट पर लिटाती है और इस सब के परिशानी में ताला के मौश से ये निकल जाता है कि श इसकाम में उसका भाई भी उसका साथ देने का फैसला करता है और ये लोग घर से बाहर जाते हुए अपने डाट की गन को भी अपने साथ रख लेती हैं। चलते चलते डाला के भाई को दूर से एक अचीब आवास सुनाई दी थी है। जबके सामने डाला को अपने डाट नजर आ गये थे। पीछे मुड़कर अपने भाई को देखती है तो पीछे से उसका भाई गाई था। अवास को सुनते हुए जंगल में एक नदी के पास टाला के सामने आदी है एक फीरी वो टाला से कहती है कि तुम्हारा देल बहुत साफ है इसी वज़ा से तुम इस चर्च में आपाई हो। साथी वो टाला को टाला के भाई और डैट के बारे में बताती है कि तुम्हारा भाई घर चा चुका है और तुम्हारे डैट भी अभ पुछे घर से बाहर जाने की वज़ा से डांट भी पड़ी थी वो यहां अपनी मौम को बताती है कि मैं डैट को नहें डून पाई और उदास्त अपने रोम में वापिस आजाती है उसे मिलती है दुपारा वही फेरी जो उसे जंगल में मिली थी यहां फेरी डाला को अपने बारे में बताते हुए कहती है कि मैं सब चाहती हूँ सब जो यहां हो रहा है मैं यह भी जाहती हूँ कि तुम्हारे डैट इस वक्त कहां है और किसमत सब के लिए हैं तुम्हारे डैट सिर्फ उस जापानी आत्मे को मारने के लिए नहीं गए जिन्हों ने उन्हें मारने के की थी वो तो बलकि अपने दुश्मनों से यानि अमेरिका वालों से मदद भी लेने के लिए जाए हैं तुम्हारे डैट एक ख़दार है मैं ये बिचानती हूं कि तुम्हारी मॉम भी बिमार है अगर तुम चाहो तो मैं उन्हें ठीक कर सकती हूं ये कहकर वो टाला को एक जा लेने लगा कर कहती है एसन ही है हमारी मदद वो फेरी करेगी टाला यहां उसे फेरी के बारे में सब कुछ बता चुकी थी जिबके दूसरी तरफ हम उसी जपानी आत्मी को टाला के घर के बाहर देखते हैं जिसने टाला के डाट को धम की दी थी लिहीं घर के अंदर टाला क मौम की दबित अब इतनी खराब थी कि टालो को लग रहा था कि बस अभी वो मर जाएंगी कुछ भी ना समझाने पर वो फेरी की बात मानते हुए उसका दिया हुआ बग अपनी मौम के उपर छोड़ देती है दिखा जाता है कि वो बग इस सोरत के मूँ में चला जाता है जिस कर उसके दोनों बच्चे बहुत हुश थे और अब टाला भी अपनी मौम को फाइनली फेरी के बारे हुए सब बता देते हैं सुनने में ये सब उनके लिए काफी अजीब था लेकिन जो भी था अच्छा है था रात होने पर दोबारा टाला की मौम की तप्यत बिकर चुकी उसकी कमर पर कोई चीज उबरी हुई थी ऐसे जैसे उस फेरी का दिया हुआ बग ही टाला की मौम की स्किन के अंदर था सुबह उने पर टाला का भाइक देखता है कि उसकी मौम बहुत ही अजीब तरीके से अपने ही हाथ को काट के खार ही है ये सब देखकर वो ठर जाता है टाला की मेट उसकी मौम को उठाकर उसके घ Until a की मौम को अचीब दोरा पडता है उसकी हालद पिकड़ गई थी उसकी बौडी की सारी वेंज रेड होकर बाहर की तरफ उबर आई थी ताथ ही उसके सुबहन भी अजीब जानुए की तरह बन पर बंकर लंबे होकर बाहर की त दरख देती हैं सी इंकट होकर दिखाया जाता है कि ताला एक बगड बड़ी सी बास्केट लेकर जन्गल में आई है उसी फेरी के पास वह उससे जब खाने के लिए कुछ चीज़े मांगती है तो फेरी स्कामनी खानी का एक बहुत बड़ा टेबल सजा देती है और टाला से कह खरीब हरकते कर रही हैं और ये सब जिर्फ तुम्हारी उस भीरी की वजह से हो रहा है उसे में टाला उसे एक थपड़ मारती है पर थोड़ी देर में उसे एहसास हो चुका था कि उसका भाई बिलकुल ठीक कह रहा है रात में अचानक ही टाला के कमरे का दर्वासा कुलता है वहां उसकी आँखी आखे गाली थी वहां शल्दी से बाहर जाकर देखती है तो वहां उसकी मौम उसी के डॉप को खारी है इन्हें देखकर डालास समझ चुकी थी कि उसकी मौम इंसान नहीं रही बलके वो जानवर और को खाने वाली एक डीम मन बन चुकी हैं डर कर टाला अपनी घर का दर्वासा बंद कर देती है थारा शोच तुनकर टाला का भाई और उसकी मेट भी यहां आ चुके थे वो जब दर्वासा कोल के बाहर देखते हैं तो उनकी मौम बेहोश पड़ी थी और साथ ही सखमी हालत में एक परिंदा भी था जिसको उसकी मौम निखाने की कोशिश की थी यह लोग अपनी मौम को उन्हें उनकी कमरे में बंद कर देते हैं यह दोनों बहन भाई उदास पैठे थे टाला का भाई रो रहा था और टाला उसे कहती है तुम रो नहीं मैं सब ठीक कर दूंगी जबकि इनके घर के बाहर हमें वही फैरी दिख रही है जो टाला के मौम के शिकार किये हुए परिंदे को खा रही थी और इससे हमें मालूम हुआ कि वो भी एक डिमोनिक फैरी है यानी एक शेतानी फैरी वो फैरी अब घर की अंदर आ जाती है और यहां टाला उसे कहती है कि तुम बहुत बुरी हो तुम्हारी ही वज़ा से यह सब हो रहा है मैं जान दी हूँ जिस पर वो फैरी कहती है मेरी वज़ास कैसे यह फैसला तो तुम्हारा ही था मैंने तुम्हारी मौम को ठीक कर दिया लेकिन किसी पे खौईश को पूरा करने के पीछे एक कुरबानी तो देनी ही पड़ती है औ और फिर ही इहां से गाइब हो जाती है, सीनकर ठोकर दिखाया जाता है कि टाला जब बेसमेंट में जाती है तो वहां उसकी मेट और वो जपानी आतमी पहले से ही मुझूद था, यह लोग यहां गोल्ड धून रहे थे, ताला को दिखती ही यह जपानी आतमी टाला को भी कर देता है उसके भाइका बहुत खुन बेरा था और यह दिखकर टाला बहुत उससे में अचकी थी वह अब अपने मौम की रूम की चाह भी इस जपानी आत्मी को देते हुए कहती है कि चाह गोल्ड उस रूम में है जाकर ले लो टाला यह बात जानती थी कि उसकी मौम अब ए करती है कि तुम्हारे डैड कोई अच्छे इंसान नहीं थे वह एक गदार थे वह हमारे दुश्मनों के साथ यह नहीं अमेरिका के साथ मिले हुए थे और उसी की वज़ा से यहां बिचारे बहुत से बेकसूर लोगों की जान शेली गई यह सुनकर टाला कुछ नहीं बोलत शूट कहती है और गोली जब पानी आदमे को लखने के बचाए मेट को लख जाती है जिससे देखकर टाला काफी दुखी भी होती है क्योंकि वो मेट से काफी अटैच थी है अब वो अंदर कवरे में कोई नहीं था वो बाथरूम में चाती है तो बाथरूम पूरा खोन से लटपत था और उसकी मॉम किसी जंगली की तरहां जपानी आदमी की बॉड़ी को चीर भाड़ कर खा रही थी अपनी मॉम की यह हालत देखकर टाला बहुत ही जाता डर चुकी थी इसलिए वो अपने भाई को उठा कर उसे बचाने के लिए महां से भागते हुए बाहर आ ज जाती है वो उसे मतद के लिए करी ले जाना जाती थी लेकिन बहुत सारा फोन बहने की हुजा से डाला का भाई भी मर चुका था डाला दुख में अब भागर दुबारा जंगल में बनी उसी चर्च में आती है जहां उसे पहली मरतबा फेरी मिली थी वो फेरी से कहते है कि बस बहुत हो गया, अब ये सब खत्म कर दो, उसकी बात सुनकर फेरी उसे एक golden mango खाने को देती है, ताला के इंकार करने पर फेरी जोर से चलाती है, और यहां हम पहली मरतबा फेरी का असल बुढ़ा और अजीब चेहरा देख पाते हैं, वो इस देब डर कर भाग कर अपने घ उपर भी पर जाती है, वो उसे खाने के लिए उसकी तरफ परती है, लेकिन टाला बहुत सादर डर कर अपने आपको एक रूम में लॉक कर लेती है, पहर से उसकी मौम जोर से दरवासा पीछ रही थी, और डर कर चिलाते हुए उससे में टाला गहती है, बस बहुत हो गया, अब ये सब बंद कर दें, उसकी येते ही अचानक हर जगा खामोशी हो जाती है, और इस खामोशी का मतलब चेक करने के लिए टाला अपने कमरे का दरवासा खोलती है, उसकी मौम सामने गिरी हुए थी, और उनकी कमर की स्किन के अंदर से वो बग निकल का भी और चुका था और उसे गोल्डन मेंगो देते हुए कहती है, कि अकर तुम इसे खालोगी, तो तुम्हारे सारे दुख, तुम्हारी सारी मुश्किलें खत्म हो जाएंगी, टाला को कुछ समझ नहीं आ रहा था, वो उससे वो मेंगो ले ले लेती है, और फिरी वहां से गाइप हो जाती है जिसके बाग दिखाया जाता है कि टाला के डैट भी अपने साथी के साथ घर वापिस आ चुकी हैं, घराने पर उन्हीं अपनी वाइफ और बेटा मरे हुए मिले थे, जिस चीज़ ने उन्हें भी अंदर से खत्म कर दिया था, जिस वक्त वो सुर सुर से रो रहा था, तब भी उसका साथ ही उसकी खूफिया चका से चापानी आर्मी का सारा गोल्ड बाहर निकाल लेता है, और फिर एक गंद निकालकर टाला के डैट के पास जाकर उन्हें शूट करके फत्म कर देता है, यनि टाला के डैट की अपनी साथी ने उन्हीं धोका दे दिया था, और ये बुरे कामों की सजा थी, टाला ने अपने डैट को भी मरते हुए देख लिया था, वो आप कुछ नहीं कर पा रही थी, और ये सब इसलिए हुआ था, कि उसने फेरी का दिया हुआ गोल्डन मैंगो नहीं खाया, टाला की फैमिली के सब ही लोग मारे जा चुके थे, सिवार टाला के, अब सबसे पहले वो इस फैरी को मारना चाहती थी, जिसने उसकी फैमिली का यहाल किया था, और फैरी ने हजल में सब को मारने के बाद टाला को सिर्फ इसलिए जिन्दा चोड़ दिया, क्योंकि उसका दिल बिलकुल साफ था, ये फैरी थी तो एक दिमोनिक फैरी यनि काम तो ये बुरे और शेतानी करती थी, लेकिन एक बात जो अच्छी थी, वो ये कि ये सिर्फ उसी इनसान को मारती थी, जिसके दिल में लालच होती, या जो इनसान अंदर से बुरा होता, ये कहानी यहां खत्म हो जाती है